देश की राजधानी दिल्ली में g20 शिखर सम्मेलन में शामिल होने के लिए दुनिया भर से मेहमान पहुंचे हैं। बता दें आपको कि g20 शिखर सम्मेलन का आज दूसरा और आखिरी दिन है और ऐसे में तमाम जो कई देशों के जो मुख्य नेता हैं वो यहाँ पर मौजूद है और दुनिया भर से जो कई मेहमान हैं, कई दिग्गज मेहमान हैं वो पहुंचे। लेकिन आपको बता दें कि इन तमाम मेहमानों में अगर सबसे ज़्यादा चर्चा का विषय बने हुए हैं तो वो Britain के प्रधानमंत्री rishi sunak बने हुए। दरअसल आपको बता दें कि rishi sunak भारत आते ही उन्होंने जिस तरीके से भारतीय संस्कृति के बारे में बातचीत की, जिस तरीके से उन्होंने ये कहा कि मुझे हिंदू होने पर गर्व है, जिस तरीके से उन्होंने सनातन की बात कही, ये लगातार इस बात को लेकर के कई तरह के चर्चा भी हो रहे हैं। इन तमाम चर्चाओं के बीच आज दूसरे दिन आपको बता दें कि rishi sunak अपनी पत्नी अक्षता मूर्ति के साथ अक्षरधाम मंदिर पहुंच गए। जी हां, बता दें कि rishi sunak ने वहां पर पूजा अर्चना भी की है। इससे पहले भी बता दें कि बीते दिन rishi sunak ने ये कहा था कि मैं हर त्योहार जो है वो मनाता हूँ। ऐसे में रक्षाबंधन का त्यौहार हो या फिर जन्माष्टमी का त्यौहार हो, उन्होंने ये कहा कि रक्षाबंधन भी मैंने पूरे तरीके से मनाया था और जब जन्माष्टमी का वक्त था तो मुझे समय नहीं मिल पाया, इसलिए मैं त्यौहार नहीं मना पाया। मुझे हिंदू होने पर काफ़ी गर्व है। अगर वक्त मिलता है तो मैं इसका खामियाजा जो है वो मंदिर जा कर के पूरा करूँगा कि मैंने जन्माष्टमी का त्यौहार नहीं मनाया। ऐसे में बता दें आपको कि आज rishi sunak अपनी पत्नी अक्षता मूर्ति के साथ अक्षरधाम मंदिर पहुंचे। वहां पर उन्होंने पूजा अर्चना भी की, वहां पर उन्होंने जलाभिषेक भी किया और तस्वीरें जो है वो भी निकलकर सामने आई हैं। बता दें आपको कि Britain के प्राइम मिनिस्टर rishi sunak और उनकी पत्नी अक्षता मूर्ति ऋषि एक घंटे मंदिर में रहे। इस दौरान वे मुख्य मंदिर के पीछे स्थित एक और मंदिर में जलाभिषेक भी किया, फिर वे वहां से निकल गए। उनकी सुरक्षा को लेकर के मंदिर के अंदर और बाहर बड़े कड़े इंतजाम किए गए थे। इससे पहले सुनक ने शनिवार को अक्षरधाम मंदिर जाने की बात कही थी। rishi sunak ने ये कहा था कि मुझे हिंदू होने पर गर्व है, मैं इसी तरह पला बड़ा हूँ और मैं ऐसा ही हूँ। मैंने रक्षाबंधन मनाया था, समय ना होने की वजह से मैं जन्माष्टमी नहीं मना पाया, लेकिन उम्मीद है कि इसकी भरपाई किसी मंदिर में जाने से होगी। यह विश्वास है जो हमें मजबूती देता है। उन्होंने कहा था कि मेरा पालन पोषण भारत में ही हुआ है, मैं बेंगलुरु में रहा हूँ, मेरी पत्नी भी बेंगलुरु में रही, मेरा ससुराल भी यही है, वहीं दिल्ली में रहता था। हमने हाल ही में रक्षाबंधन का त्यौहार मनाया। अब उम्मीद है कि अगले कुछ दिनों तक यहाँ रहूंगा तो मैं मंदिर जा सकूंगा। आपको यहाँ पर बताते चले कि rishi sunak की मंदिर यात्रा के मद्देनजर दिल्ली पुलिस और सुरक्षा एजेंसियों ने सुरक्षा के पुख्ता इंतजाम किए हैं। दिल्ली पुलिस ने उनकी यात्रा को देखते हुए मंदिर के आसपास की सुरक्षा को बढ़ा दी है। साथ ही साथ रास्तों पर बैरिकेडिंग भी लगाई गई। वहीं बता दें आपको कि अक्षरधाम मंदिर स्वामी नारायण का मंदिर है। इस मंदिर को अक्षरधाम के नाम से जाना जाता है। यहाँ स्नातक संस्कृति से जुड़े साहित्यों, संस्कृतियों और कलाकृतियों की मनमोहक झलक देखने को मिलती है।
यह मंदिर यमुना नदी से थोड़ी ही दूरी पर बसा हुआ है। ऐसे में जैसे ही rishi sunak को मौका मिला तो आज वो अपनी पत्नी के साथ अक्षरधाम मंदिर पहुंच गए, जहां पर rishi sunak ने अपनी पत्नी अक्षता मूर्ति के साथ पूजा अर्चना की और साथ ही जलाभिषेक भी किया।
धीरे धीरे से, धीरे धीरे से मेरी जिंदगी में आना, धीरे धीरे से दिल को चुराना। नमस्कार, मैं अनुराधा पौडवाल 26 नवंबर को पैनोरमा स्टार सीजन 6 के कार्यक्रम में पूर्णिया बिहार आ रही हूँ। मुझे पनोरमा ग्रुप के निर्देशक संजीव मिश्रा जी ने बुलाया है, तो हम सब मिलते हैं पनोरमा ई होम्स में शाम 7 बजे। नमस्कार।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने बिजनेस के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे, अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.